Hey guys welcome to psych awareness I hope आप सब अच्छे होंगे। तो welcome to thirty day thirty hidden big opportunity challenge और आज हमारा डे ट्वेंटी फोर और मोस्ट इंपॉर्टेंट पीडीएफ कवर करेंगे। टोटल जो पीडीएफ है, वो आठ से नौ अलग अलग पीडीएफ है जिसको हमने कवर करना है, जो आपकी स्क्रीन पर आपको बेसिकली दिख रहे होंगे। तो लास्ट तक कंप्लीट वीडियो देख लेना। सभी में FRESHERS भी हैं, एक्सपीरियंस वालों के लिए भी है, ONLINE INTERVIEW भी है, वॉक इन भी है, रिटन एग्जाम किसी में भी नहीं है। सभी में इंटरव्यू है, या चाहे वो ऑनलाइन हो चाहे वो ऑफलाइन हो, कुछ में ऑनलाइन है कुछ में ऑफलाइन है, ठीक है ना। तो मल्टीपल आपके डिपार्टमेंट्स हैं और बात कर लेते हैं एक साथ कंबाइंड, इसलिए मैं लाया हूँ आपके एक साथ आपकी बात करते हैं, मल्टीपल स्टेट से ये रहेंगे और सभी ऑल इंडिया से आप इसमें बेसिकली अप्लाई कर पाओगे, ठीक है ना। तो पहले की बात करते हैं, कौन सी पहली आपकी, पहली आपकी डिपार्टमेंट ऑफ कम्युनिटी मेडिसिन यानी कि सी एफ एम और school of public health P G I M या चंडीगढ़ में पोस्टिंग होगी, पीजीआई चंडीगढ़ में पोस्टिंग होगी, ठीक है ना। ट्रेनिंग कोऑर्डिनेटर की दो पोस्ट है यहाँ पर, बीएससी करा है और या फिर बीए करा है तो अप्लाई कर पाओगे। यहाँ पर लिखा हुआ है एक्सपीरियंस इन वन से टू ईयर, तो देख लेना इसमें वैसे आप, इसमें एक्सपीरियंस आपको चाहिए, मिनिमम वन ईयर का एक्सपीरियंस भी है तो चल जाएगा। आपकी इस पोस्ट में एक्सपीरियंस है वो भी देख लेंगे, अभी FRESHERS के लिए भी रहेंगी, ठीक है ना। अब देखो बेसिक सैलरी कितनी है, sixteen thousand per month plus three thousand D A, यानी कितनी हुई आपकी उन्नीस हजार आपको पर मंथ इसमें मिलने वाले हैं। और इसमें देखो क्या है, नो अदर अलाउंस, इसके अलावा अलाउंस नहीं मिलेगा, प्योरली कॉन्ट्रेक्चुअल रहेंगी आपकी दो हज़ार चौबीस, अ, इकतीस मार्च तक, तो तीन चार महीने की रहेगी आपकी, ठीक है। ऑफलाइन इंटरव्यू होगा। The interested candidate must fill the detail application, upload the CV in the Google form link पच्चीस जनवरी। अगर आप फ्रेशर भी हो ना तो भी फॉर्म भर दो, एक साल का एक्सपीरियंस मांगे बेसिकली। अगर आपने मास्टर्स करा है या आप, तो देखो मास्टर्स वाले तो फ्रेशर इसमें एलिजिबल हैं, बाकी बीएससी और बीए में एक्सपीरियंस चाहिए तो भी आप FRESHERS अगर चाहो तो अप्लाई कर सकते हो। तो आपको कहना पड़ेगा गूगल फॉर्म का लिंक कहाँ पर दिया है, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, यहाँ पर लिखा तो कोई है नहीं, ये देखो ये है, ये लिंक है भाई, देखो इसमें क्लिक करोगे, देखो यहाँ पर दिखा है, नोट नंबर थर्ड पोजीशन में गूगल फॉर्म का लिंक दिया है, इस पर क्लिक करोगे तो आपका गूगल फॉर्म खुल जाएगा, वो आपको सबमिट करना है, बस हो गया, ठीक है ना। अगर आपका फॉर्म शॉर्टलिस्टेड होगा तो आपको ईमेल कर देंगे, लास्ट डेट पच्चीस जनवरी रखी गई है शाम पाँच बजे तक, ठीक है। उसके बाद चलते हैं अगली पोजीशन पर, वो कहाँ से आई है, वो है आपकी आईसीएमआर का डिपार्टमेंट है, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन, जिसमें इसकी वीडियो मैंने पहले बनाई थी, आधे के इंटरव्यू हो गए थे, काफी बच्चे सेलेक्ट भी इसमें हुए हैं। तो diet project diet and biomarker survey in India, posting होगी इसकी मेघालय में, और पच्चीस जनवरी को आपको इसमें वॉक इन इंटरव्यू करना है। Department of community medicine, north eastern Indira Gandhi regional institute of health and medical science Shillong में इसका इंटरव्यू होगा, वॉक इन इंटरव्यू सुबह नाइन थर्टी से, ठीक है। कौन कौन सी पोजीशन है देख लो भाई, कौन कौन सी पोस्ट है। सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट दो पोस्ट है, और thirty two salary plus twelve thousand F D A, तो आपकी हो गई फोर्टी फोर थाउजेंड सैलरी हो गई, सिक्स मंथ का है। ग्रेजुएट इन साइंस यानी कि, अ, बीएससी करी हो तो बीएससी के साथ थ्री ईयर एक्सपीरियंस, और अगर मास्टर्स करा तो FRESHERS आप एलिजिबल हो, ठीक है ना।
उसके बाद आपकी प्रोजेक्ट असिस्टेंट की thirty one thousand plus twelve thousand का इसमें भी एफ डी यानी फोर्टी थ्री थाउजेंड सैलरी होगी, ग्रेजुएट इन एम एल टी वगैरह मांगा है। उसके बाद फील्ड वर्कर दो पोस्ट, इसमें सैलरी ट्वेंटी एट थाउजेंड रहेगी ट्वेल्थ पास वालों के लिए। तो twelfth pass with two year experience in study वगैरह में, और अगर बैचलर करा है तो FRESHERS इसमें ELIGIBLE हो आप। अब देखो इसमें क्या सीन है, बस सिंपल सा है, आपको इसमें करना है वॉक इन इंटरव्यू। मेघालय के आसपास अगर आप रहते हैं तो आप इसमें जा सकते हो, ठीक है। बात करें अगली पोजीशन की, तो वो कहाँ से है, वो आपकी national institute of tuberculosis and respiratory disease और न्यू दिल्ली, ठीक है। वॉक इन इंटरव्यू करना है ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी को। पोस्ट कौन सी पोस्ट है, project technician grade third field worker, project है आईसीएमआर का, ठीक है ना। और ये जॉब आपकी स्टार्टिंग फेज इसका ओनली फॉर टू मंथ रहेगा। और ट्वेल्थ पास मांगा है with science stream with two year experience. अगर आपने बीएससी करी है तो आप FRESHERS भी ELIGIBLE हो। मैक्सिमम एज तीस साल, अट्ठारह हजार सैलरी मिलेगी इसमें, बस हो गया। और ये आपको वॉक इन इंटरव्यू करना है, या डेट दे रही है सब कुछ, ये एप्लीकेशन फॉर्म भर के ले जाना है। बात करें अगली पोजीशन की जो हमारे काम की है, तो चलो उस पर बात करते हैं। वो रहेगी आपकी कहाँ से, वो है आपकी देखो कौन सी, आईसीएमआर का ही प्रोजेक्ट है आपका, इंप्लीमेंटेशन रिसर्च इन, ठीक है, primordial prevention of NCDs among school and going children, ये प्रोजेक्ट है आपका। इसमें आपको करना है, इंटरव्यू देने जाना है। बात देखो कि चार पोजीशन है, एक, एक जनरल, एक ओबीसी, एक एससी, एक ईडब्ल्यूएस। क्वालिफिकेशन देखो, graduate in life science, stat, social science यानी कि साइकोलॉजी, सोशोलॉजी और आपका, आपका एजुकेशन, पॉलिटिकल साइंस, जो भी सोशल साइंस में आता है इनसे करा है तो थ्री ईयर एक्सपीरियंस। अगर मास्टर्स करा है आपने साइकोलॉजी में, सोशोलॉजी में, एमएसडब्ल्यू करा है आपने, एम, एम ए इकोनॉमिक्स करा है, और जो भी सब्जेक्ट सोशल साइंस में आते हैं उनसे आपने एम ए करा है तो आप FRESHERS इसमें ELIGIBLE हो। इन हैंड आपको मिलेंगे तैंतीस हजार चालीस रुपए, ठीक है, थर्टी थ्री थाउजेंड सैलरी मिलेगी। बेसिक सैलरी अट्ठाईस हजार है, प्लस अठारह परसेंट एच आर है, तो टोटल कंबाइंड जुड़ के हो गया आपकी थर्टी थ्री थाउजेंड, ठीक है। वन ईयर रहेगी, उस पर एक्सटेंड हो जाएगा। कहाँ होगा आपका जॉब, कहाँ होगी, आईसीएमआर में, जोधपुर में, ठीक है। और थर्टी वन जनवरी इसकी आई थिंक इंटरव्यू की डेट है, और conference hall N I R N S D Jodhpur में आपको इसके इंटरव्यू के लिए जाना है। एक साल से ऊपर ये रहेगी। अब इसमें देखो, इसमें भी आपको क्या करना है, एप्लीकेशन फॉर्म वगैरह भरना पड़ेगा इसमें। और देखो, अ, चार पोस्ट है, तो टोटल कितने, अगर बारह से ऊपर कैंडिडेट आएँगे तो रिटन एग्जाम होगा, बारह से कम श-, आएँगे तो आपका क्या होगा, आपका नॉर्मल इंटरव्यू इसमें लिया जाएगा। तो आप इसको पढ़ लेना, डिस्क्रिप्शन का लिंक दे दूँगा। और देखो इसमें क्या क्या चीजें हम एक बार और देख भी लेते हैं क्या बेसिक रहेगा इसमें। आ, देखो एक बार देख लेते हैं। वॉक इन इंटरव्यू है, ठीक है। सीधे आपको, आपको नोटिस, आपको एप्लीकेशन फॉर्म लेना है और सीधे जाना है वॉक इन इंटरव्यू करने। इंटरव्यू की डेट क्या है, इंटरव्यू डेट है इकतीस जनवरी को जाना है आपको जोधपुर में, I C M R N I R R C D के डिपार्टमेंट में दस बजे पहुँच जाना है। वहां पर आपका वॉक इन इंटरव्यू का देखो क्या लिखा है, आपको इसमें देखो, मैं download application form application form download करना है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन दे दूँगा, उसको डाउनलोड कर लेना और डॉक्यूमेंट लेके चल जाना इंटरव्यू के लिए, ठीक है? और ये बाकी पीडीएफ एक बार खुद से भी अच्छे से पढ़ लेना, मैं मेन मेन चीज़ आपको बता रहा हूँ इसमें। अब चलते हैं अगली पोस्ट पर। वो देखो, वो भी, वो project project research scientist grade two और इसमें मांगी PG in life science stat वगैरह मांगी है, ठीक है? तो सैलरी कितनी है इसमें? Sixty seven thousand in hand eighty thousand मिलेगी आपको। जोधपुर में आपका इंटरव्यू होगा कब? एक फरवरी को। अगली पोस्ट है इसमें एमएलटी वालों के लिए twelfth pass plus MLT in hand twenty three thousand salary मिलेगी इसमें भी। फिर अगली पोस्ट है, देखो इसमें कौन कौन सी, इसमें बहुत सारी पोस्ट है, हम देख लेते हैं। प्रोजेक्ट नर्स की पोस्ट है इसमें, और जीएनएम मांगा है, और in hand twenty three thousand salary, एक फरवरी को इंटरव्यू है इसका, वही जोधपुर में। तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन दे दूँगा, इसको भी पढ़ लेना। बात करें अगली की, नेक्स्ट पोजीशन कौन सी उसको देख लेते हैं, उसमें कैसे आप अप्लाई बेसिकली कर पाओगे उसको देख लेते हैं। ये आईसीएमआर की तरफ से ही आपकी, और इसमें देखो कौन कौन सी पोजीशन है, देख लेते हैं एक बार आईसीएमआर की तरफ से बेसिकली आया है नोटिफिकेशन ये भी। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, इसको बाद में कवर करेंगे, पहले मेन मेन कर लेते। देखो ये देखो अगला है, अगला आपका आई एम्स भोपाल की तरफ से नोटिफिकेशन है। वायरोलॉजी लेबोरेटरी में पोस्टिंग होगी आपकी, रिसर्च असिस्टेंट की पोस्ट है। अगर मास्टर्स करा है लाइफ साइंस में अप्लाई कर लेना, एक पोस्ट पैंतीस हज़ार सैलरी, तीस साल मैक्सिमम एज होनी चाहिए आपकी। और आपको करना है वॉक इन इंटरव्यू इसके लिए, आ, कब? सोलह फरवरी को, सब कुछ दिया है नोटिफिकेशन में, और ठीक है इसको पढ़ लेना आराम से। उसके बाद बात करें अगली पोजीशन की, तो एम्स भोपाल से ही पोस्ट अगली भी। देखो इसमें क्या मांगा है, एक पोस्ट है फील्ड मॉनिटर की, एक जनरल के लिए पोस्ट है, आप सब अप्लाई कर सकते हो। देखो इसमें क्या ड्यूटी है, आपको डब्ल्यू सी डी के काम करना है, आपको एन एच एम के साथ काम करना है, इसमें आशा वर्कर एन एच एम के साथ काम करना है, बहुत सारे बेसिकली काम है इसमें, यूनिसेफ वगैरह के इसमें इंटरफेल आपका रहेगा। तो ये कंबाइंड है एम्स, यूनिसेफ, एनएचएम, डब्ल्यूसीडी, तो उसके कंबाइंड आपका प्रोजेक्ट आपके लिए रहेगा ये। अब इसमें क्वालिफिकेशन क्या है देख लेते हैं, क्वालिफिकेशन क्या है। आ, आपने मास्टर्स करा पब्लिक हेल्थ में, या फिर एमएसडब्ल्यू, या फिर हेल्थ एडमिनिस्ट्रेशन, या फिर कम्युनिटी मेडिसिन, या फिर न्यूट्रिशन में मास्टर्स करा, अप्लाई कर सकते हो। टू ईयर का एक्सपीरियंस आपको इसमें चाहिए। और देखो इसमें क्या है, बस हो गया, सैलरी बहुत अच्छी है, सेवेंटी थाउजेंड आपको पर मंथ इसमें मिलेंगे। और आपका दस से पंद्रह दिन आपको फील्ड में जाना पड़ेगा, बाकी आपका ऑफिस जॉब रहेगा। एज लिमिट मैक्सिमम फोर्टी फाइव है। और दो आपका प्रोजेक्ट कब रहेगा, दो जनवरी से लेकर इकतीस दिसंबर तक आपका रहेगा ये प्रोजेक्ट आपका। और देखो इसमें क्या है, आपका वॉक इंटरव्यू वगैरह जो भी है, आपको वॉक इंटरव्यू करना है एक फरवरी को। आपका वॉक इंटरव्यू वहाँ बैठ के वर्चुअल मोड पर जाओगे, वहीं पर ऑफिस में जहाँ ऑफिस है, लेकिन वहाँ बैठ के भी ऑनलाइन होगा। बस बाकी सब कुछ पढ़ लेना, फीस वगैरह कुछ है नहीं। अगली पोस्ट की बात करें तो भाई ये काफ़ी अच्छी पोजीशन है, ये भी आपकी एम्स भोपाल से है, ठीक है ना। तो देखो इसमें क्या चीज़ है, इसमें जूनियर रिसर्च फेलो की पोस्ट है, दो पोस्ट ट्वेंटी फाइव थाउजेंड पे मिलेगा। मास्टर्स कर रहा है अपने सोशोलॉजी में, साइकोलॉजी में, एमएसडब्ल्यू, पब्लिक हेल्थ, अप्लाई कर लो, FRESHERS के लिए ये है जॉब। सात मंथ की रहेगी, फिर बढ़ जाएगी, मैक्सिमम एज पैंतीस साल होगी इसकी। और वॉक इंटरव्यू करना है उनतीस जनवरी को आपको, कहाँ पर, department of community medicine AIIMS Bhopal. तो दो पोस्ट साइकोलॉजी वाले आराम से अप्लाई करो, एमएसडब्ल्यू वाले भी, सब FRESHERS ELIGIBLE हैं इसमें, ठीक है ना। अब देखो बाकी आप इसको पीडीएफ को पढ़ लेना कि क्या क्या इसमें करना है। देखो वॉक इंटरव्यू क्या है वो मैं आपको देख लेता हूँ, बता देता हूँ फिर भी।
यहाँ पर देखो क्या लिखा है, यहाँ देखो candidate should download application form, मैं आपको लिंक दूंगा एम्स की वेबसाइट का, वहां से एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर लेना, उसको फिल करना है आपको और डॉक्यूमेंट्स की कॉपी लगानी है, ठीक है, और उसको सेल्फ अटेस्ट करके आपको क्या करना है, उसको आपको इस ईमेल आईडी पर भेज देना है, ठीक है। Submitted to the undersigned through the post in person of through email, email पे भेज दो, ठीक है। लास्ट डेट कब है, 29 जनवरी, और ईमेल आईडी पर ही आपको, आपका, अगर आपका फॉर्म शॉर्टलिस्ट होगा तो आपको ईमेल आईडी पर ही बता देंगे। बस हो गया, इतना ही था इसमें। अगली पोस्ट की बात करते हैं। अगली कौन सी है आपकी, अगली है आपकी, देखो ये अच्छी पोस्ट है, एम्स भोपाल की तरफ से ही पोस्टिंग है आपकी इसकी भी। और इसमें है आपकी पहली है प्रोजेक्ट मैनेजर की पीएचडी मांगी है, किसमें, फार्मेसी में, प्रैक्टिकल क्लिनिकल फार्मेसी में, तो वो अप्लाई कर सकते हैं। थर्टी थाउजेंड सैलरी मिलेगी उन्हें, तीन साल की जॉब रहेगी बेसिकली। अगली है आपकी इसमें जेआरएफ जूनियर रिसर्च फेलो, दो पोस्ट है, मास्टर्स मांगा किसमें, एमएससी माइक्रोबायोलॉजी, बायोटेक्नोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री और पब्लिक हेल्थ में भी है, और थर्टी फाइव थाउजेंड सैलरी मिलेगी, तीन साल की जॉब आपकी रहेगी। फिर डेटा एंट्री के लिए है, नॉर्मल बीसीए कराया आपने तो अप्लाई कर सकते हो, दो पोस्ट हैं और बीस हज़ार के करीब सैलरी, तीन साल की जॉब आपकी रहेगी। बस हो गया। इसमें भी आपको क्या करना है, इसमें आपको वॉक इन इंटरव्यू दे रखा है, उस दिन आपको जाना है बेसिकली फॉर्म वगैरह लेकर। अगली पोस्ट की बात करें जो साइकोलॉजी के लिए रहेगी, वो एम्स भोपाल से आई है ये भी आपकी, और वॉक इन इंटरव्यू करना है। जॉब आपकी स्टार्टिंग फेज तीन साल का रहेगा, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट की जॉब है आपकी, एमफिल इन क्लिनिकल साइकोलॉजी करिए सिंपल तो जा सकते हो, कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा है आपसे, ठीक है ना। अगर आपने एमफिल करी है इन मेडिकल सोशल साइकोलॉजी में तो भी जा सकते हो। अपर एज लिमिट 45, एक पोस्ट है, 54,000 के करीब आपको पे इसमें मिलेगी। और देखो क्या है, the interested candidate should reach the application form लेके जाना है आपको, और जितने भी डॉक्यूमेंट उनकी hard copy, department of psychiatry office, third floor, academic block, hospital building, AIIMS Bhopal, ठीक है। 29 जनवरी को आपका इसका इंटरव्यू होगा। Selection will the post will through personal interview और रिटन एग्जाम भी आपका हो सकता है, बाकी ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं, पढ़ लेना, बाकी क्या क्या चीज़ें इसमें रहेंगी। और उसके बाद करते हैं अगली की, अगली जॉब भी आपकी एम्स भोपाल की तरफ से ही रहेगी, ठीक है ना। दो ये आपका स्टार्टिंग फेज वन ईयर का रहेगा, उसके बाद आपका बढ़ जाएगा जॉब का फेज आपका। और इसमें देखो क्या मांगा है, क्वालिफिकेशन क्या है इसमें, सेम वही है। देखो ये अगली पोस्ट को project technical assistant grade three, एक post twenty eight thousand salary, eighteen percent H R A, पाँच हज़ार H R A in hand, तैंतीस हज़ार चालीस रुपये मिलेंगे आपको, ठीक है, सैलरी आपको मिलेगी। आपने अगर बी एस डब्ल्यू करा है, बी ए सोशोलॉजी करी है, बी और बी ए पब्लिक हेल्थ करा है, अप्लाई कर लो, प्लस थ्री ईयर एक्सपीरियंस चाहिए। अगर आपने मास्टर्स करा है psychology, sociology, M S W, public health, तो आप फ्रेशर्स भी एलिजिबल हो। और आपको ईमेल करना पड़ेगा, एक साल की जॉब है, पैंतीस मैक्सिमम एज है और इकतीस लास्ट डेट है आपकी, ठीक है। या इकतीस को आपको बेसिकली इंटरव्यू है इसमें कम्युनिटी मेडिसिन भोपाल में ही। तो जो पहले बताई थी वो भी कम्युनिटी सेम दिन है, ये भी सेम दिन, दोनों में से एक में अप्लाई कर लेना। और देखो इसमें क्या, कैसे अप्लाई करना है, यहाँ पर देखो candidate should download application form भरना, एप्लीकेशन फॉर्म निकालो, प्रिंट निकालो, उसको फिल करो और उसको जो है आपको तीस जनवरी तक भेज दो आप, ठीक है ना। और देखो क्या है, और इस ईमेल आईडी पर project इस ईमेल आईडी पर लिख के भेज दो कि इस पोस्ट के अप्लाई कर रहे हो और बस हो गया। फिर आपका अगर फॉर्म शॉर्ट लिस्ट होगा तो आपको कॉल आ जाएगी वहाँ से। और ये रही आपकी एम्स की वेबसाइट, एम्स भोपाल की। आप इस वेबसाइट में जाओगे जब तो यहाँ पर देखो दो चीज़ें, तीन चीज़ें आती हैं। जॉब अंडर प्रोजेक्ट, यहाँ पर क्लिक करोगे तो देखो ये नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे। और इसके आगे एप्लीकेशन फॉर्म है, जैसे अगर आप अप्लाई कर रहे हो फॉर यूनिसेफ एमएसडब्ल्यू के लिए तो ये डिटेल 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 फॉर्म हो गया और ये एप्लीकेशन फॉर्म हो गया। अगर आप कर रहे हो क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट के लिए तो ये ये आपको नोटिफिकेशन हो गया, ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म हो गया, ठीक है। तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, आप इसको देख लेना। बाकी जो अदर है आईसीएमआर वगैरह की, जो एनएचएम का कोलेबोरेशन, यूनिसेफ का कोलेबोरेशन है, उनका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आराम से कर लेना, आराम से पढ़ लेना। बेहतरीन पोजीशन आपकी रही है। बाकी वीडियो को शेयर करो, जल्द मिलते हैं एक और अच्छी अपडेट में। कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट में पूछ लेना। इंस्टा का लिंक डिस्क्रिप्शन है, व्हाट्सएप का लिंक डिस्क्रिप्शन में, टेलीग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में, तो पूछ लेना। बाकी वीडियो को लाइक करो, जल्द मिलते हैं एक और अच्छी अपडेट में, तब तक के लिए thank you.